1224 का लोकसभा चुनाओ नस्दीक है, इसे में राजूतिक हलचल तेज होना तो लाजमी है रोजाना राजूतिक मांटेतों के अनुमान बदलते रहेंगे तबी जैसे ही पूर्व मुख्य मंत्री अशोग गैलोत के करीबी और पूर्व मंत्री लालचंद काटारिया की तस्वीर उपराश्वती जगदीब धंकर के साथ सामने आई, तरह तरह के अटकले लगनी शुरू हो गए सवाल उठने लगे कि क्या वाकी काटारिया कॉंग्रिस छोड़ सकते हैं इसे पहले भी लालचंद काटारिया की कॉंग्रिस छोड़नी की जम कर चर्चाय चली थी, उन्होंने हाली में विदानसभा चुनाओ लड़ने से भी इंकार कर दिया था, इस बीच अब लोकसभा चुनाओ काफी नस्दीक है ऐसे में उपराष्टुपती जगदीब धनकर के साथ उनकी मुलाकात कोई बड़ा सियासी संदेश देने की कोशिश कर रही है बताय जा रहा है कि उपराष्टुपती के साथ उनकी मुलाकात के दौरान आरेसे से जुड़े हुए कुछ लोग भी मौजूद थे ऐसे में सियासत में राजूतेक पारा चड़ गया है कयास लगाए जा रहे है कि कटार्या बीजुपी का दामन पकड़ सकते हैं उपराष्टुपती से कटार्या के मुलाकात को इसी संकेट से जोड़ कर देखा जा रहा है लालचन कटार्या के निर्वाचन शेत्रे जोटवाड़ा विधान सबा था हलाकि इस बार उनके शेत्र में काफी विरोध रहा उसको देखते वे उनोंने चुनावन नहीं लड़ने का अलान किया और तर्क दिया कि वो राजविती की जगा आध्यात्म की ओध्यान देंगे लेकिन बीते दिनों प्राश्वपती जगदीप धनकर के साथ उनकी मुलाकात के बाद कुछ और ही संकेट देखनी को मिल रहे है और देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें तो जुड़े रहे हैं हमारे साथ और देखते रहे हैं यूस 24